शरद पवार ने क्यों किया लोकसभा चुनाव नहीं लड़ने का ऐलान? लोकसभा चुनाव नहीं लड़ने के पीछे ncp प्रमुख की चाल क्या है? एक ओर जहां लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद से सियासी दल चुनावी तैयारी में जुट गए हैं, तो वहीं ncp प्रमुख शरद पवार ने आगामी आम चुनाव नहीं लड़ने का ऐलान कर सभी को चौंका दिया। मराठा क्षत्रप का ये ऐलान पिछले हफ्ते दिए गए उनके बयान के ठीक उलट है, जिसमें उन्होंने सोलापुर की माढ़ा सीट से चुनाव लड़ने की बात कही थी। राजनीतिक गलियारों में पवार के इस बयान के सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। दरअसल शरद पवार के चुनावी मैदान से हटने की असली वजह माढ़ा में पार्टी के भीतर अंतर्विरोध और परिवार की अंतर्कलह माना जा रहा है। पवार और उनके भतीजे अजीत पवार के बीच टकराव चल रहा है। खबर है कि अजीत पवार अपने बेटे पार्थ पवार को मावल लोकसभा सीट से चुनाव लड़ाना चाहते थे, लेकिन पवार पहले ही ऐलान कर चुके थे कि पवार परिवार से सिर्फ दो सदस्य, उनकी बेटी सुप्रिया सुले बारामती से और वो खुद माढ़ा से चुनाव लड़ेंगे। पवार ने कहा था कि अगर उनके परिवार के सदस्य ही चुनाव लड़ेंगे तो कार्यकर्ताओं को मौका कब मिलेगा। उधर बेटे पार्थ के लिए अजीत अपने समर्थकों से पवार पर दबाव बना रहे हैं। हाल ही में बारामती हॉस्टल में हुई बैठक के दौरान अजीत समर्थकों ने जब पवार पर फिर दबाव बनाया तो उन्होंने खुद को चुनावी मैदान से अलग कर लिया और परिवार की तीसरी पीढ़ी के नुमाइंदे पार्थ के चुनाव लड़ने की जिद के आगे घुटने टेक दिए। अपने फैसले पर पवार ने कहा कि मैंने अब तक चौदह चुनाव लड़े हैं, कभी पीछे नहीं हटा। इस बार भी कार्यकर्ताओं की इच्छा पर माढ़ा से चुनाव लड़ने के लिए राजी हुआ था, लेकिन पार्थ की उम्मीदवारी पर हमने परिवार में चर्चा की और मैंने नई पीढ़ी को मौका देने का फैसला किया। अब कुछ लोग भले ही इसे पवार का चुनाव से पलायन मान रहे हैं, लेकिन जानकारों की माने तो पवार ने सुरक्षित दांव खेला है। अपने इस फैसले से पवार ने यह संदेश दिया कि परिवार के दो ही सदस्यों के चुनाव लड़ने की अपनी बात से न डिगते हुए उन्होंने अपनी उम्मीदवारी वापस ली और कार्यकर्ताओं का हक मरने नहीं दिया। दूसरा दांव उन्होंने ये खेला कि माढ़ा में पार्टी की अंतर्कलह से बचने के लिए अपने वचन को ढाल बना लिया। इतना ही नहीं, माढ़ा में घेरने के लिए बीजेपी और अन्य दलों की ओर से रची जा रही कोशिशों को भी पवार ने नाकाम कर दिया। India News Viral की रिपोर्ट।